भारतीय नौसेना के इतिहास में पहली बार दो महिला अफसर सब लेफ्टिनेंट कुमुदिनी त्यागी और सब लेफ्टिनेंट रीति सिंह को वॉरशिप पर तैनात किया जाएगा। इन दोनों को हेलीकॉप्टर स्ट्रीम में ऑब्जर्व के पद के लिए चुना गया है। नौसेना में अब तक महिला अफसरों को फिक्स्ड विंग एयरक्राफ्ट तक सीमित रखा गया था। इसके तहत वॉरशिप पर एयरक्राफ्ट को टेक ऑफ और लैंड कराया जाता है। महिला अफसरों को जंगी जहाजों पर तैनात की खबर ऐसे वक्त में सामने आई है जब भारतीय वायुसेना ने भी महिला लड़ाकू पायलट को राफेल विमानों की फ्लीट को ऑपरेट करने के लिए शॉर्टलिस्ट किया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक अंबाला में भारतीय वायुसेना के राइफल स्क्वाड्रन को पहली महिला फाइटर पायलट जल्द मिल जाएगी। वायुसेना की 10 महिला फाइटर पायलट प्रशिक्षण से गुजर रही हैं। इनमें से एक 17 स्क्वाड्रन के साथ राइफल जेट उड़ाएगी। 10 सितंबर को अंबाला में पाँच राइफल एयरक्राफ्ट को भारतीय वायुसेना में शामिल किया गया था। भारत ने फ्रांस में 36 राइफल जेट खरीदे हैं। इनमें पाँच भारत आ चुके हैं, बाकी 2021 के आखिर तक भारतीय वायुसेना के हिस्सा होंगे। आपको बता दें कि सब लेफ्टिनेंट कुमुदिनी त्यागी और सब लेफ्टिनेंट रीति सिंह समेत 17 अफसरों को आज ऑब्जर्व के रूप में स्नातक होने पर विंग्स से सम्मानित किया गया। यह कार्यक्रम कोची में आईएनएस गरुड़ पर हुआ। इनमें तेरह अफसर रेगुलर बेस से हैं और चार महिला अफसर शॉर्ट सर्विस कमीशन से हैं। ये अफसर भारतीय नौसेना और भारतीय तटरक्षक बल के समुद्री टोही जहाजों और पनडुब्बी रोधी जंगी जहाजों में तैनात होंगे। इस प्रोग्राम में रियर एडमिरल एंटनी जॉर्ज ने कहा था कि यह एक ऐतिहासिक अवसर है। इनमें पहली बार महिलाओं को हेलीकॉप्टर ऑपरेशन की ट्रेनिंग दी जा रही है। इक्यानवे रेगुलर कोर्स और बाईसवें एसएससी ऑब्जर्व कोर्स के अफसरों को air navigation, flying procedure, air warfare, anti submarine warfare का प्रशिक्षण दिया गया। इसी प्रकार की बड़ी खबरों में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।